सरोकार यहाँ तक की तमाम बड़ी पार्टियों के बोर्ट बैंक में यहाँ पर स्टैंज भी लग गई है। बात करें तो यहां पर निर्दली पित्यासीए बहुत जाले जीते यहां तक कि अगर बात करें तो निर्दली पित्यासी व कि जुवर पर्सेंटेज है वो बीजेपी से भी जादा धार। कि यह चुनाव यहां पर we honके ऑफमार बिय॓हार और यहां पर ऑफ हासर करता है जसका एक समयक्ता का प्रीकार अरा norm में पूर्पर जो पहके झाषाजण को यह सबसर करता है और जा रहा है मत्र परिश भी गए करनाटक भी गए अभी हाल में उनकी बंगाल में कास्टी करकरनी बेटक भी थी और बेटक के माद्धा ने चीज़ों को साध आ गया पर तो साधने के बीच में कॉंगरेस को अलग तलग कर दिया गया कॉंगरेस के लिए का बात नहीं की गई और ये तक कहा गया कि कॉंगरेस अपनी इस्तिरी को जहा है वहां मजूद करे पर जैसे ही कॉंगरेस करना ड़क चुना जीत कर आती है तो फिर विपच के शिर्मवर की रूप में कॉंगरेस की तरफ जुकाव भी होना सुरू हो जाता है कारण यह है देश की राष्टी पार्टी है और दसको देश पर आज किया है कॉंगरेस को कोई भी दल हलके में ले सकता है पर इसके साथ साथ तमाम गड़बंदन ऐसे है जोनको लेकर भी चर्चा होती रहती है खेर भारती राजनीतियों बिरा गड़बंदन के सरकार बना इतना आसान नहीं है पर चुकि गड़बंदन होता है तो उसके साथ ब्योस्था होती है और होती है उम्मीदे और जब उम्मिरत तूटी है तो कहीं न कहीं गटबंदन में भी दरारा जाती है तमाम दल बीजेपी के साथ रहे और तमाम दल सपा के साथ रहे अगर एक दल की बात करें सुभासपा तो पहले बीजेपी के साथ थी फिर सपा के साथ थी और फिराल अकेली है अब जाएगी किस तरब यह पता हैं क्यों कि मुलाकाते यहां चलती रहती हैं कभी 75 के साथ तो कभी 25 के साथ पर यहां पर जिस तरह से हम चर्चा कर रहा है सपा रालूट की तो वहां पर भी गटबंधन बड़ा मजबूत है और आज भी कहा जाता है बड़ा मजबूत है पर जो तमाम बातें सामने निकल के आ रही है जो सूत्र बताते हैं जो इस समय चलन में चलना है कि कही न कही इस गटबंदन में भी कुछ दिक्कते आ गए है क्योंकि तमाम निकाह चुनाओं में थी आज कियो निकल के पतार फूंत पर फूंत ए अब मंहां पर षी na कृतव कर दो लोग आपस भी ऐसे को पहर्मों जीता था अगर व्यूंस की बात करें रामज्पर की बात करें और ऑच हखकोर मैंख अग्शिक्री भाई प्रियास किया गिया जीत का और प्रियास जो जीत का था कि बहाँ पर सत्तरा बाइस में हाल में ही जो विक्रम सेनी जीत कराए थे दिकाय चुनाओं में नजर नहीं आया और यहां तक कई जगह पित्यासी उतार दी गए तो हम क्या मान के चले क्या इस गड़बंदन में भी रार आ चुकी है या सब कुछ ठीक नहीं है या कुछ अलग व्यास्था के चरब जा रहा है या फिर कोई और साथी इस गड़बंद अभी नहीं है और यहां पर अगर चर्चाए करेंगे तो बिना गड़बंदन के आप बीजेपी को चुनाओं नहीं होता है पर चौबिस के चुनाओं में बीजेपी को हमें राते नजर आएंगे क्योंकि यहां पर मेहनत नहीं की गई थी और पार्टी दोरा अलग तरेगे सब्सक्राइब करेंगे तो मजबूती कैसे करेंगे जब एक साथ जोड़ेंगे नहीं तो लड़ेंगे कैसे फिरां कुछ बयान सुनते चचा को आंगे बढ़ाते हैं देखिए लोग दल पूरे उत्तर प्रदेश में अपने संगठन को नए सिर्य से उसको मजबूती प्रदान करने के लिए अभियान चलाने में लगा है हमारे राष्टी अध्यक्ष चौधरी जैन सिंग जी 19 तारिक से पश्चिमी उत्तर प्रदेश के विभिन लोक्षवा छेत्रों में समरस्ता कारिकरम का आवजन किये हुए है कुछ मध्य में भी और कुछ पूर्वी छेत्र में भी हम लोग जो है जो हमारे दस छेत्र बने हैं उसकी समीक्षा बचाके करने का नेड़े लिए गया है जहां हम लोग हारे हैं हमने हार का पता तो दिया कि जिस तरीके से सारनपूर का उधाराना आपके पास है आगरा का उधाराना आपके पास है मुरादाबाद का उधाराना आपके पास है जहां भाजपा ने बिल्कुल हारी भी स्थिती के अंदर अपना आपकी जीत दर्द कराई है तो यह सारी चीज़ें इनकोपर मेंजे नकाए के लेकिन इनसे घबराना नहीं अब सबसे मेटपूर बात यहां पर यहां पर यहां पर बात तो एक सार्टी कर रहा है पर रार क्यों आई है और अगर रार नहीं आई है तो दोना नेताओं के तरफ से कोई बयान क्यों नहीं आया है अब उन्हें हम देखते हैं तमाम तरह के बयान आते रहते हैं और कहा जाता है कि ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि अगर हलचले होती हैं तो उसके बाद सरगर्मिया भी सुरू हो जाती है और यहाँ पर हलचलो के बाद कोई बयान ना अस्पस करता है कि बात तो गडबंदन की होती है पर कोई ने कई कुछ दिक्कते आच चुकी हैं अब यह गडबंदन कितना आगे बंड़ने बाला है या कितना ये एकता बनाए रखेगा और कितना ये बीजेपी की चुनोती बनेगा ये फिराल एक यच्छ पिस्न बन चुका है मैं यहाँ पर रालो और सपा गडबनन की बात नहीं करता हूं पर तमाम पार्टिया ऐसी हैं जो अपने आपको सोच रही है कि 24 चुनों में किस तरह बीजेपी को हराया जाए और बीजेपी को हराने के लिए सभी पार्टिया यहां पर लगातर एक होती नजर आ रही है पर एक होने पार्टिया साथ में आएगी कि नहीं आएगी राजर साथ में आएगी कि नहीं आएगी वो अलग ब्यवस्थाएं हैं पर सबसे मेर्पूर बात यह है कि चुनाओ लड़ा कैसे जाएगा जब पहले ही विपच्छ दोफाड हो जाएगा जब पहले ही विपच्छ में अंदर कलाय हो जाएगी, कलेस हो जाएगा तो आप सामने बाले से लड़ेंगे कैसे चर्चा वे से इसलिए भी मेरपून है क्योंकि अगर आप भी इसका डेमेज कंट्रोल नहीं कर पाए इसकी बेवस्ताओं को नहीं सही चपाए या अपने लोगों को साथ नहीं कर पाए तो आने बाला समय आपके लिए बड़ा मुस्किल होने बाला है जब बीजे पी एक तरफ और वेस्ताओं के साथ मेहनट के साथ यहां आगे बढ़ती चली आ रही है अब यहां चलाने जा रही है चाय पर चर्चा करनी जा रही है तो हम देख रहे हैं कि बेपच्च में केवल बैठक हो रही है रजनीती क्या होने वाली है किस तरह काम होगा किस तरह हम बैतर कर पाएंगे उसको लेकर फिराल कोई कारेजना मेरे को नजर नहीं आ रही है हम लगातार देख रहे हैं कि 2024 के लेकर यहां बाते तो हो रही है पर 22 के बाद 10 मार्च को उत्परिस में बिरांसभा चुनाओ के पढ़नाम आये थे और 25 मार्च को उत्परिस के मुखवंति के रूप में योगी अरिजनाते दुबारा सपत ली थी उसके बाद सलक पर बिपच्छ नजर ही नहीं आया बहुत कम जिने जिने हम अगर मामले लेलें तो उसके लिके बिपच्छ सलक पर और जो बिपच्छ की भूमिका होती थी उसको अभी तक दरवाय करता नजर नहीं आये बिपच्छ की बात करOOत तो यहां समाधरी पार्टी मुख बिपच्छ में थी और समाज़ी पार्टी जोरा कोई बड़े आंजोलन इनहापन नहीं किये गए, एक दो आंजोलन को छोड़ दें, तो सारी राज़ी ती ट्वीट और सोचल मीडिया के माध्यम से हुई, और तमाम आमले ऐसे रहे, जहाँ पर अगर बेपच्च चाता, तो सत्ता पच्च के ना पर सबसे मेटपूर बात यह है, कि अगर इसको लेकर हम नहीं समझेंगे, या काम नहीं करेंगे, तो उसका नुकसान हमको आने वाले समय में बोगतना होगा, और फिराल यह नुकसान कौन बोगतने बाला है, यह सब जानते हैं, चर्चा बेसा है, मेटपूर इसलिए भी है क्योंकि आज जो चर्चा होने वाली है, उस चर्चा का केवल हो केवल एक मकसर है, कि बिपच्च की मजबूती क्या है, बिपच्च की बेवस्थाएं क्या है, और बिपच्च यहां पर किस तरह अपने आपको एक करने का प्रयास करता नजर आएगा, क्योंकि अगर आप प् बीजेपी जीत के आईए इसपस्ट करती है कि जहां रणनीती होती जहां मेनद होती है महां पढ़नाम आपके पच्छ में आते हो पढ़नाम इसपस्ट करते हैं कि यहां पर आपको ब्योस्थाओं के साथ समझा गया है और सबसे मैटपूर बात अगर इस चर्चा में हम देखते हैं कि अगर बिपच्छ की भूमिका को निभाना है तो सबको एक साथ जरूर आना होगा क्योंकि यहां पर कॉंगरिस के अपनी व्योस्थाँ है सपा के अपनी व्योस्थाँ है राज़त के अपनी व्योस्थाँ है अपनी युजना है, आमाडी पार्टी के अपनी युजना है, जालूर के अपनी युजना है, सुभासपा के अपनी युजना है, सबके अपने पर एजन्डे हैं, सबके अपनी पर बात हैं, पर यहाँ पर एजन्डा एक बनाना होगा, जापर एजन्डा एक बनाएंगे, तो यहां पर बैतरी को अंजाम आप नहीं दे सकते हैं तमाम कुछी समय में मेहमान हमाजा जोड़ने जा रहे हैं आपको बता दू कि यह चर्चा वैसा इसलिए महरपूर्ण रखी गई है चुकि यहां पर अगर बैपच्छी एकता मजबूत नहीं होगी तो 24 का चुनाओ जैसा आपने 14 में देखा और 19 में देखा चुनाव एकतरफा रहा है और चुनाव एकतरफा रहता है तो कहीं न कहीं लोकतन के लिए भी नुक्सान दे हैं लोकतन की खुब शूर्ति मजबूत सत्ता पच्च बात करें चाहे नीतियों की बात करें चाहे जल की बात करें तो कुंसी में वाची गगिया जा रहा हैं और अपने आप कोई बेहतर गंबी नेटा की तरह है प्रिस्टर भी कर रहा है पर निकाय चुनाओjem को इसने कोंड़ करा कि देखाए नूबारे जनता पारटी की मशिंडरी सरकारी मशिंडरीắ Assistant दूर्पयोग किया गया इसका, लोगों को मदान स्थल तक नहीं जाने दिया गया, कर्फ्यू जैसा महौल, लोटरल इसमें लोगों का नाम नहीं, अभी आपने देखा होगा, सौर में जो उपचुना हो रहा था, सौर में हमारी प्रत्याशी अनुरादा चोहांजी, किस तरह के से लोगों के बी में, और किस तरह के से धान दूए आपने देखा होगा, कि बिठाला की सोर प्रत्याशी को जीत का सर्टिफिकट देने के लिए, और बाद में पुलिस बल पे, पुलिस की लाठी पे, बूटों के दम पर जीत का सर्टिफिकट की सोर को दे दी, आपने मैनपुरी की घटना देखी होगी, आपने लखीमपुर का देखा होगा, कि किस तरह के से प्रत्याशियों को, और नगर पंचायत में और नगर पालका में, हमारा वोट परसेंटेज बढ़ा है, और ये जो नगर महापौर, ये सही है, मैं बदाई देना चाहता हूँ, इनके जीते हूँ आप कते ही कंपेर नहीं कर सकते, और साथी साथ गौरो भाई, बड़ी माफी के साथ मैं आपसे कहना चाहता हूँ, कि शिमते डिमपल यादो जी, कन्नौ से नहीं, मैं पूरी सोबचुना अभी जीतने का काम किया, और आपने देखा होगा, खतौली में, हमारा गडबंदन जो है, वहाँ पे जीतने का काम किया, और स्वार में, और आपके चानबे में, किस तरीके से, चुकि लोकतंत्र का सबसे बड़ा परव होता है, मद्दान, और किस तरीके से बारतेंता पार्टी ने लोकतंत्र का उपहा सुनाने का काम किया, और अगर लोकतंत्र को बचाना ह तो निश्टीत रूप से हम सब लोग एक जुट हो करके सारे विपक्छी दल एक जुट हो करके हम लोग आगे की रणीत तैयर करेंगे और बहुत से रणीत बहुत से फार्मूले पर बात हो रही है हमारे शीच नेत्वत इस पर विचार भी मश्च कर रहे हैं और मैं समस्क्रा इसका खुलासा किसी चैनल पर करने का अशकता नहीं है और रहा सवाल RLD से RLD से हमारा गड़बंदन तब भी मजबूत था आज भी मजबूत है और कल भी मजबूत रहेगा अच्छा अब तो RLD वाले बताएंगी कि मजबूत है कि नहीं है बेर भाई मजबूत है कि नहीं है अब ज़ए तरीके से मजबूत है अगे में यह मजबूती के साथ गड़बंदन चुनता रहेगा अच्छा मजबूत कैसा है कि आपस पर चुना लडगाए कि स्ट्यूटो पर चुनाओ आपस में लडगाए तेकि यह कैसी मजबूती बता दीजे में समझ मनिया थे कई जग कि आपने सामने चुनाओ नहीं हुआ है दो तीन जगे पर कारिकरताओं ने कुछ इस तरीके से परचा दाखिल किया कि हमारे और उनके परत्यासी आमने सामने हुए है उस बात को हम सुधार करते हैं लेकिन वह गटबंधन में दरार का कोई कारण नहीं है कोई गटबंधन म कोई लेकर के कोई डिस्बूट है शोटा चुनाओ था कारिकरताओं कि अपनी मिल्साथी लोग आ गये मैलान में तो इस पर कोई भी बात हमारे आपस में नहीं पड़ा हुआ और वह बात समात हो गई तो उसके उपर बार बार चर्चा करने का कोई अच्छत नहीं है तो कही काई पर हमको को संधोते करने पड़ते हैं और वह समय समय पर किये जाते रहें अच्छा यह पता रीजे आपने बहुत अच्छी बात कहीं कोई करी चर्चा चल लहीं हो जबता चर्चाएं अशी चल लहीं हो चर्चा कोई आधान ना हो पर जैसी मेहनर खतोरी में की गई थी क मना कर यह मंतिर निंग किया तह कि अगरार सिट के बात करें पस्टिम की सीट है औहापार इल्ड का फासा परभाव है तो मैं जाते अनकिख वह दंग तरह प्रहां पर हमने वहां पर लगाई लड़ी अब जनादेस हमारे पक्ष में नहीं आया तो यह नहीं कहा जा सकता है कि हमने वहां मेहनत कर दी अच्छा या हमने वहां लापरवाही बड़ती अच्छा साथ शुकारों कर दी बहुत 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 करने के बावजू परिनाम प्रक्ष में नहीं आते हैं यह तो जनता का जन्रादेस है जो अंक्छा है अपने मतादिकार प्रयोग करने के लिए और उन कम्यों को दूर करेंगे तो साइद भबेसिन ने वो परणाम हमारे पक्ष में आएगा आपको लगता है कि कुछ सभाय हो जाती है परचार हो जाता है रही हो जाती है हम तो लगाता है और वो लगातार चोनावी मोड में रहते हैं तो हम भी लगातार चोनावी मोड में हैं आप हमारी जोस्ता देखिए कि हम 19 तारीख से हम लगातार अरे कैसा चोनावी मोड है पूरा निकाय चोनावी मोड है क्या निकाय चोनाव बाकोवर दे रही थे या हलका माली निकाय चोनाव को कर रहे हैं आप पस्टी में उत्तर प्रदेश के आपने जो रिपोर्टर्स हैं उनको श्क्री अरे है मेरे पाइए रिपोर्टर है भई हमसे एक सूची ले ले और हमारी देख लें अच्छा का सब्सक्राइब करें जनसभाय कर रहे हैं जनसभाय करता है ले यह यह तर्फक हमसे पूरे प्रसंट पूछने का रहे हैं जनसभाय कहा हुई थे आप जन्सभाई कहां कहां हुई थी निकाह चुनाव जीते हैं आखिर तो हमारे नगर बंचाद और नगर पालिका के जो तेई सुनाव जीत करके आये हैं अद्धर जी तो यह क्या बिना किसी कारिक्रम और रूप रहा कि पुले जब पुशा जालाता यहीं जब आप चाहिए थी करत जी आपको मेरी याँ को बड़ी सफलता मेली रूप यह उसकी जरूर है पर निकाह चुनाव से कुछ मरहम लगा है और मरहम लगाना भी चाहिए क्योंकि यहां पर चुनाव बड़ा मेठपूरता और जहां पर मुखवंत्री 55,000 सभाय करते हैं बाइब पर पर शार सभाय करता है अखले यादो सभाप्रमुक 6-7 सभाय करते हैं क्या आपको लगता नहीं है कि पूरा बाकोवर आपको देदिया के तरह चुनाओं में चुनाओं लडा ही नहीं किया और भाई दूसरे अब गडबंदन की ब अब देना है जी जो आप ही से जी आप ही से जी जी इक गड़ो जी मैं यह बहुत साफ कहना चाहिए इसमें कोई मतलब भार्तिय जंता पार्टी का सपा बसपा या कॉंग्रेस का रालोट के गडबंधन में कोई कॉई कॉइए पीज़िया देने का कोई बात नहीं बनता है देकिन अंत्रिक और लोगतांत्रिक इस्तति जो है उसमें निश्चित रूप से हम अपनी बात यह कैसी बात कर रहे हैं अभी आप देखते चाचा बतीजा का बाबाल होता था तो आप पतिकरिया देते थे खुश में वह साना जाता था था कुम मजे लिए रहते थे वह लगाता है निश्चित रूप से आपने जो पिछले 10 साल में उत्तर पदेश की धरती पे जो गट बंधन हो रहे थे उसके हालात आपने देखे चाहे मैं कॉंग्रेस सपा के गट बंधन की बात करूं चाहे रालोद और सपा के गट बंधन की बात करूं चाहे सपा और बासपा के गट बंधन की बात करूं और चाहे मैं कहूं कि राज जी के साथ तमाम छोटे दलों का गट बंधन करके अभी 17 के कहलता है वाइस के चुनाओं में किस तरीके से उद्रे अखले जी किस तरीके से उसके पहले गट बंधन करके उद्रे तो उसका सब सब्सक्राइब करें तो आपको निस्टीत हो जान करें लोगा देगा अब ही अभी आपने ही कहाओं जिकिप अपने गडफन में लीज्ज़ अपने अपने घडबंधन जब बहुत सारी हुए अगर, अधूर नियकिपन गडबंधन करते हैं गर अगर आप करते हैं तो यंदि पार्टी के नेत्रत्रा पार्टी के साथ जब अपनी पोलिंग बूद पे हम खड़े होते हैं पार्टी के नेताओं ने मेनत किया कि इस उप्चुनाओं में अभी देखा आपने आप स्वान कह रहे थे कि इस उप्चुनाओं में विधान सभा में हमने क्या था वो चुनाओं में जीत दर्श की उची के साथ निकाय के चुनाओं में भी भारी बीच विजय ओ जीत दर्श की है तो यह हमारे गट बंधन का एपूर रहता है आधने मोदी जी गट बंधन धर्म का पालन करते हैं प्रविज राजबर आपको छोड़ के क्यूव साहा थ तो w t pleaseddest смотреть है इंच्छाया की मूड आपट नहीं हांतु अनको अनको नहीं को समान दिया रहें हम ने हमने पनावल्नी के समान डिया पिछले काफी दिनों में आप देख रहे हैं आप प्रयासाइट के लिए भारतीय जन्ता पार्टी में आप पुना अच्छा आप जोड़ें किया उनको पुझे जोड़ें किया आप दुबारा अभी तो हमारा इस्तित का काम है अच्छा हमारा नेतित भीचार करेगा अधनी अभी आप दो मेरा कोल दी आप नेतिर पर काम करेंगा समझ मनी आया है मेरे बाद पर प्रफक्ता कॉंग्रेस मिरूट भाई आप करनाटक जीत करा है और आपको अब बिपच्छ में आप पुचा जाने लगा है पहले तो आपका नामीन ली जा रहा था अलग मूर्चा बना को ज़िए कि जरूओी नहीं है कि नहीं जिए तुमाआ आपको लाव मिलें मिले महने पर रहिस्थान जट्र्च तवह ज़नाज नव हुए तुमाने के बिरह वासर चुना होने के ल país माध को बार बार धन्यवाद करनाटक की फ्रगति करनाटक की परशिद्धी करनाटक की स भारती जनता पाल्टी की पिछली सरकार ने करनाटक में और पुरे देश में जिस प्रकार से जन सरोकार के मुद्धों को किनारे कर दिया है अपनी सस्ती जूठी हलकी हिंसा गोली गाली वेग वाली राजनीत से करनाटक से जो बयार बही है वो पूरे देश में नए राजनेतिक सकारात्मक वातावरल का जन्म देगी कारक होगी और भारती जनता पाल्टी की जो ये जूट की असमयधानिक करत करने वाली संसाधनों का दुरपयोग करने वाली अपने पूजी पतियों को देश के सारे साधन संसाधन की लुटाने वाल सरकार, नौजवान बिरोधी, किसान बिरोधी, महिला बिरोधी, आत्मवाशी बिरोधी. अरे मैंने तो आपके बीच में नहीं बोला, ये क्या तरीका है आप? पेला राउंड है, पेला राउंड है. थोड़ी सिष्टा तो होनी चाहिए आपके अंदर. तो देखिए गवरो जी तो इस प्रकार से जो एक नई बयार बही है भारज जोड़ो यात्रा के माध्यम से जो उपेक्षित आवाजें थी सरकार के द्वारा चुकि इनकी सरकार है सत्ता के दम में चूर सरकार है सत्ता के नशे में मत भ्रंद सरकार है सत्ता के नशे के गोड़े पे सवार है इनको कुछ नहीं दिखता है अगर कोई पत्रकार साथी, कोई राजनेतिक दलकाकार करता, कोई बुद्ध जीवी, कोई रिसर्चर, कोई तुलनात्मक रूप से अगर इनकी जवाब दे ही सुनिश्चित करने के लिए अपने सीमा में, मर्यादा में रहते हुए, असमयधानिक सीमाओं में रहते हुए अग का moral down करने का damage करने का काम करती है तो ये भारत की जनता है मांनेवर सरकार में आपको बता देगी लेकिन इस्थाई आपके नाम रजिस्ट्री वेनामा नहीं कर देगी जी आपके इस क्रत्त से आपने खोर निरास किया जनता ने पूरा प्यार आपके उपर लुटाया आपने सही बोला गलत बोला नया भारत स्मार्ट भारत अब तक का सबसे बहतर भारत लेकिन किया आपने उसके सीधा उल्टा हर सवाल से भागना बचना और सवाल करने वाले को आप दुश्मन मानते हुए उस नात्मक तरिके सोचते हैं चिंतित हैं वो भारती जनता पाल्टी की जूट की पूल खुल चुकी है उत्तर प्रदेश बड़ा एक कारक बनेगा और सभी समान विचारधारा के लोग यहां पाल्टी पॉल्टिक्स बात की बात आती है भारत का भविश भारत का युवा भारत क महिलाएं भारत का भविश अगर बहतर होगा तो सब के लिए ठीक होगा मेरे समाल यह है कि आपने कनेड़े चुनाव बैसन लड़ा वहां पर सरकार बनाई निकाए चुनाव बाकोवर दे रही था पूरी तरह से कोई नेता नहीं आया ललक्यों नरसक्ति हुए भी नहीं आ नहीं नहीं देखिए गवरों जी ऐसा बिल्कुल नहीं था यह सही है कॉंग्रेश की निउफ। की पीट की रीड़ कोउंग्रेस पालटी का आधार लाखों करोणों कांगरेस के कारकरता जन है अच्छा जो कोंग्रेस की विचारधरा को कॉंग्रेस की सोच को आगे रखने का काम करते हैं ठीक है राजनितिक जीवन में कोई किसी पतपर कभी है नहीं है साधरन कार करता है विसिष्ट कार करता है पतादिकारी वो बात अलग है लेकिन करनाटक में जिस करनाटक के भविस्ट को सुरक्षित रखने की लड़ाई निर्नायक लड़ाई जो राष्टी दे रहें उत्तर प्रदेश तो हमारे हिर्दे में है अरे पिक्चर का भी तो ट्रेलर शुरू हुआ है पुली पिक्चर भाकी है मेरे दोस्ट अभी आप देखते जाएए जितने भी खलनायक लोग है सारे लोग मैंने कहा समान कोई यहां पर यह बात नहीं है सेवल भारत के भविस्त को भारत की बदलाओं के प्रति जो लोग सचेत हैं तो पहर कॉंग्रेस करें कि क्या है आपर बिल्कुल कॉंग्रेस तो खुले तोर से स्वागत करती हमारे आर पार की समयधानिक राजनेतिक नेतिक लड़ाई भारती जन्ता पाल्टी के खिलाफ है जो भारती जन जन्ता पाल्टी की जो राजनीती है हिंसा वाली गाली वाली गोली वाली बांटने वाली विक्तिगत वाली इस सब का पूरी तरीके से मुखरता के साथ विरोध करना आज के समय की नितान तावश्यक्ता है कॉंग्रेस पाल्टी को करनाटक की सम्मानी जन्ता नहीं है तिया करेपर स्पाइए, आप में ना बनांने तइर है ना सपफ हैं और र proteg आप यह उर लाय को आफ सब एक तरी च यहां पर बना रहा यह सबया किसे जो प्रसापि कॉट गई स इस पर रहा रहे गा और राजतिभ पर्टी कभी यह नहीं कह सकी है कि हम अपना दम भरकए यह थिर लड़ें गया जाली fois masks तो राजनीती में कड़बंदन का बनना और कड़बंदन का ढूतना इसका कोई बहुत महत हो नहीं थी कुद्कि ये सब जानते कि ये मौके की मौके का फायदा उठाने के लिए हरा अपने हाथ को बढ़ाता है जै किसी भी पार्टी को लगता है कि दूसरी पार्टी से हाथ मि अगर प्रभक्ता जानते हैं लेकिन अगर गड़बंदन टूट रहा है तो इन्हें आगलंग करने के ज़रूत है कि हम पिछले बार गड़बंदन पे आये तो हमें क्या बाइदा नुक्सान हुआ था और और दो हजार चौबीस की जो बिसाथ है न वो बिसाथ इतनी मजबूत है कि आपके लिए एक एक प्यादा बड़ा महत्कून है आप धले हाथी हो बले आप वजीर हों लेकिन एक प्यादा भी बड़ा महत्कून है इस जलाई में यह लड़ाई अगर आपको जीती है कि यह जो अभी निकाय चुनाओ निकले है इस देश में जितने इतना पड़े चुनाओ के कडीब आते तो हराथ इसको सेभी फाइनल के रूप में देखता है जब कि मैं इस बात को इल्कों की जिरह से नकारता हूं कि यह सेभी फाइनल नहीं है निकाय चुनाओ एक अलट लेकिन निर्णायक नहीं होता है जो बहुत सारे लोग कहा था कि भारती जनता पार्टी ने एक अच्छी बड़ा खासिल करी इस निगाय चुनौ लेकिन फुछ सीथे ऐसी हैं जो भारती जनता पार्टी की साथ पर सवाल खड़ा करती हैं जैसे आयोध्या बिल्कुल आयोध् इनको जीतनी चाहिए बिल्कुल लखी तो इन्हों ने गिद्धान सभा की सारी की सारी स्विटे जीत ली थी तो आयोध्या में तो कोई कांड भी नहीं हुआ और भगवान राम भी आयोध्या में ही स्थाफित हो रहा है जहां से बार बाजपा की राजदीती का उदाय होता है उस आयोध्या में देखें कि पास कितनी सीटे आई तो आयोध्या में सीटे ना आना ये बहुत बड़ा सवालिया निचान खड़ा करता है आपकी गुड़वत्ता पर और आपकी साथ के ऊपर रही बात अक्सी सीटों का जो लूब रभा का चुनाओ आ रहा है इसमें करीब लेकर के नहीं जाए करनाटका में पिछले विदांस पिछले लोगसावा चुनाओं में आपने 28 में से 25 चीटे जीती थी लेकिन इस बार जिस तरीके से कौर्ण मुरेत बड़ा थांसिल करी है ये निश्य थी लोगसावा चुनाओं में आपकी सीटों पर परक अब लोगसावा से पेले पाँच राज्यों की चुनाओं होने निकलते राज्यों से यह तो उनकी जाएक जियुदेगर वेख हैं पॉब्लिक अनरेश्ट फैना हुआ है कि यह पॉब्लिक अनरेश्ट भी तो आपको इखिलाब जाएगा उत्तर-प्रदेश में बॉल्डोजर जाकर कि आपने बड़ा थासिकर ली लेकिन उत्तर-प्रदेश का बॉल्डोजर हर स्टेट में नहीं चल पायाँ पिस्कि उन किसी भी पार्टी नहीं जी सकता है किसमत से चीका एक दो बार फुकता है हर बार नहीं पुकता है किस तरीके से गड़ बंधन को मजबूती प्रदार करते हैं तो फिर जन्ता देन नहीं आटेट निटिश्कुमाजी सेंगा गड़ बंधन क्यों टूटा जी शुसेना जी की पार्टी उधर ठागरी सेंगा गड़ बंधन क्यों टूटा यहां वनका उंपर का राजबाटी से काड़ बंधन को टूटा और अभी जो यह दो उप्चनाव में अपना दल सब्सक्राइब करते कि मैंने दोनों सीटे अपना देने इसको दे दी इनको शायद मालूम नहीं है या इनको मालूम होगा यह बताना नहीं चाहते है लेकिन पूरे उत्तर पदेश से जान गया था किस तरीके से अनुप्रिया पटेल जी ने इनके ओपर दवाव बनागर के दोनों सीटे जो लेने का काम है और मैं अपने भाई हमारे साथ हैं भाई विनो सिंग जी जो कॉंग्रेस के प्रवक्ता है देखिए ऐसा है कि कॉंग्रेस की सरकार कई राजियों में है यह सही है कि लेकिन जहां पर काम जो पर हैं तो जो ऐसे राज जो विपख्ष की भूम का निभा रहे हो सीदे सीदे भारते अंता पार्टी से लड़ाई लड़ा है हुआ हैं उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी पार्टी को बड़ा दिल दिखाते हुए जो है इन दलों को आगे करके चुनार लड़ना चाहिए और अगर इन फिरकापरस्ताक्तों से हम लोगों को लड़ना है उनके जूट इनके फ़रेब क्योंकि 9 साल में देखिए इनके पार्टी का नाम चाहिए पार्टी की हमद्धए जोट के बार पर चड़ने वाली नहीं है पुरी तरके सो खाड फेगने का काम करेगी और अपकी बार में समझता हूँ यह जाएंगे चुकि यह जहाज बड़ा हो चुका है और आप भी जानते हैं गोरो भाई जहाद जो डूटता है वह अमेसा बड़ा जहाज डूटता है तो 24 में इनका जहाज बड़ा है कि नहीं है पार्टि बड़ी है कि नहीं है अगर दो है तो ऑगर बड़ी है तो इनका जहाज डूटने जा रहा है दो जास टूटता है कि नहीं सकते हैं कि तहाज कि दो ही बार की सरकार जय Neighbor का फूल सबसे बड़ी भूल और चौबिस में जो है जवाब बोले बिल्कुल बिल्कुल आप मेरे बात थे लुट्रु जागा बात भी जटा पार्टी के प्रस्थ ही अबस्का ज़ाज़ ना चानेगे लिए लिए लुट्राइव ज़ादी दॉट्धा ज़ाए बात जाए लिए ज़ते हों आपने जहाज बने तब से हम लगातार प्रगत पेहां और आगे बढ़ गए और हम जानते हैं आपने बड़ा जहाज है आपका यह माना आपने तो कश्मीर से कन्या कुमारी के और टक से खटक से अभी नरेंट्रमोजी के नेटर्प के बेटर्प के बराबार कोई भी गठी लगी अच्छा है और जब गठ पंधन एक चौबिश के बीड में दीवाग जानक आती है अब द क्या बात करते हैं कौन सा ऐसा तराजू है कि मानक है जिस पर आप तो आपके प्रधान मंत्री का जो जो नकारात्मक चबी है वो इतनी उट चुटी है प्रधार के लिए अपने काम से बड़ा होता है नाम सरी बड़ा होता है काम किया था तो जरूरा भी उनको बड़ा मानता है सबसे बड़े सर्वोच नेता प्रधान मंत्री जी आखिर उनकी चबी का असर तो अभी तुरंध करनाटक में दिग गया तो क्या भारती जनता पाल्टी में जो सत्ता संगर्श सरव्जनिट को चुका है क्या किसी और चेहरे पर आप राजनीत करने का मन क्यूंकि यह चेहरा तो लगातार धूमिल होता जा रहा है इस चेहरे ने अपनी विशुषणी ता करनाटक की हार की जिमेदारी आप किस पर लेते हैं प्रदान मंत्री जी करनाटक में मुख चेहरा थे कि नहीं लेकम की नहीं प्रदान मंत्री मोदी जी को लेनी पड़ेगी इतने बेंकर के पर्दान मंत्री नेन मोदी करनाटक में और बडा चेहरा थे कि नहीं थे उसके रिवा का रगए, बिरुन सिंका हमाली है आप से, अरुन बाई, बॉली है, और आप चेहरे का घुलगान कर रहे हैं, कुस्तो तथ्यात्मक बात करिए, कुस्तो बेवारिक बात करिए, कुछ तो ऐसी बात करिए, जो जनता घ्राये कर सके, सुपकार कर सके, मन गणन्त ब गाव नहीं जलने देंगे शहर भी नहीं जलने देंगे और देश की तरब आपको हांग उठा की देखने लिखें जा सकते हैं कांग्रेस का इतिहास बताएंगे गांधी वादियों से सीखिए अरे आप पहले हार की जिमेदारी पर मानते हैं की नहीं मानते हैं उनका चेहरा पूरी तरीके से भफल हुआ की नहीं हुआ जिस पर पहले बात में आप मैं आपको चुनलदी लेता हूँ आप में साहस में जिसे अभी आप कहेंगे करनाटक में घलिट नेस्टि का चेहरा जी वारतिय राज्ञे का रास्टिया ज़त कर गे दी कि लेकिन आप खरगे जी का नाम नहीं लेते हैं और बार बार नाम लेते ह ले रहे हमारे सम्मानत राश्तियत जक्ष हैं आप करनाटक का चुंखन हुआ अच्छा ये करनाटे की हार की वॉखलाट है महीं समय के आपको आप बोलेश के अंदर भारते कांगरेश पार्टी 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 पेपाटी अपनी ऐसे नहीं है और अदिपार जिन को बोल लाए है अरुन भाई एक सब्सक्राइब प्रुदेस में अपने पांच नेताओं का नाम गिनादें और पांच लोग सब्सक्राइब का नाम गिनादें अरुन भाई अरुन भाई चुन लिजे अरुन भाई चुन लिजे आपने काम से बढ़ा होता है नाम से बढ़ा होता है किसी के नाम का महिमा मंदब करके आप कपता कुछ होन को गुनाते रहेंगे अगर आप हार मानने में कोई बुराई नहीं है अगर आप हार मानने हार ुप लाइए लाइं के परदान만 तक आप देखें लेकिन आप लोग आसे बढ़ाव श्पता परिजा नहीं है अप्राप पी लिए पिलिए सब्दावनी जान लखिए करनाटा कि हर ने आपको गहरा आगाद दिया है लेकिन इतना विचलित्मत हो यह अच्छा लोकतांतरिक मुल्यों पर आस्था रखिए और जनता के जनादेश का सम्मान करना चरिये था पूरा आपको स्विकार क्यों पर करते लिए आप विच्नित क्यों हो और चाहिं को बोस्ते प्रदान मंत्री सुनेंगे तब ही फेधार बोलेगे तुन अरुड़ के भीड़ी आरोण जी पहाई आरोण जी सुन और यारोण जी निकांडुरी को के पतार करेंगे आपने कहा कि प्रामंतरी के प्यारों के धूल नहीं है यह कैसा बायान भाई वह भी पूर मुक्पंतरी होता परेश के बड़ी पार्टी के निता है मजभी विपस्च में आपके सामने खड़े हुए है पर यह कैसा बायान कि धूल नहीं है याफ नहीं है अखलै सिघा अफैनि कोई। आपने का आपने कि वह घुल नहीं है मैंने को टॉछ इस मेरे पारजिया? अरोट जी, आपको मेरी आबाज आरहे हैं इस तो अपको मेरे आबाज रहे हैं इस पढ़ा होता है उसका वेक्ति तो बढ़ा होता है यह सब्सक्राइब नरेन मोदी प्रामंत्री या बीजेपी प्रामंत्री है मेरा आप से सवाल है कि यहां पर चर्चाय चल लई है कि दरार है मैं नहीं बहुत है कि यहां पर चर्चाय डिबेट पर चलती है और चर्चाय रूमर्स बार भी फैले हुए है क्योंकि खबर अभीज भाही मामला उठाते हैं जिसमें मामला कोई ना कुछ संदे होता है तो यहां संदे की खतम करने के लिए क्लिए क्या ऐसा को बयान जैन जी की तब से या सभा प्रमु की तब से नहीं आना चाहिए क्या रहा है अब कि अगर आपकी अगर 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 कि मैं तो इसे अगर मेरा हो गया प्रीज समय हो गया है बोले मेरी बाप पूरी करें बोले अगर इस तरीके की चर्चाएं है तो इन चर्चाओं पर जाएगा और अधीर तक को आवसकता नहीं मैसूश किया है जिसके को आई सी चर्चाओं रही हो के हमारे और समाजवादी पार्टी के दीश में कट बंदन में कुछ दरार हैं अच्छा लोग एक साथ काम करेंगे एक साथ योजना रचना बना रहे हैं और एक साथ काम हम लोगों का दीलकुल एंसी मिननन है लेकर अगर आपकी तरफ से यह प्रस्त आया है तो जवोड़े आपने नहीं में सामने हो गए बहां पर फे आपके जाना पड़ा है आमने सामने की बार भी सामने आई थी निन के भुणा बोले ओड़े ओदया यारे उनिके गड़न न यहीं समय ступार! जली बोलीए, बैर बाई बद करेंगे करें लेकिन अमारे तरब से और नितरत की तरब इस हमाढ़ी पार्टी आहिं पिए कि तरफ से इस तरीके की कुई शर्टाय नहीं है, जो कर लगे नहीं है, इन पर भी दिराम लगे, आपन सभी से अंग चरत करेंगे, इस तरीके का कोई बीबाद नहीं है कि अमारे गड़ बंदन में कोई धरा रहा है एक परकतास भाप जानी बोले एक अठरी करमेंट, अखरी किस चीज में कोई रारी ने तो सफाई किस बात की देंगा वाइड हुआ इंस पर चार करने का काम सिर्फ भारत थांता पार्टिंट के लोग कर रहा है थीक ठीक है तो सुनने के तयाल में अधर्थ में पढ़ गए तो इस व्यु क्या समझगे दिली भाई आखरी कमेंट आपक कि देखे एक तो राजनीती में किसी बातों का कुछ रहा देता है लेकिन मैं यह जरूर का हूंगा कि भारतिये जन्ता पार्टी के प्रभक्ता ने जिस तरह से शब्दों का इस्तिमाल के इस पार्टी और यही शब्द अगर इनके खिलाब कहे गया होते तो शायद आपने के जरूर चले ज है प्रेश लिए और इस पिरेश फाइल करा देते जिए कानून का इस तरह सब के लिए बराबर और ठ्क.शे कानून का बढ़क्ति अब्रति करी जोब अच्चे मौके पर क्या करना चाहिए और तुल मिला प्रवक्ता जानते होगी जनता प्रवक्ता जानते होगी जनता तो यहां पर किसी कोई सफाई के आशुकता भी नहीं है चर्चा चलती रहती है घडबंदन की चर्चा चलती रहती है मिलाप की चर्चा चलती रहती है अलग होने की पर चर्चाओं पर जोर किसी का नहीं है क्योंकि जहां पर साय चिंगारी रहती है दुआ भी निकलता है अब पासपा का हो और इस गड़बंदन में कितने लोग साथ ही आएंगे यह भी बड़ी बात है क्योंकि यहां पर गड़बंदन के दो मोर्चे बनाने की यहां बात चल लही थी अभी हाल में हमें देखा है कि दो मोर्चे में गड़बंदन तब्दीर हो रहा था विपस्य तब्दीर हो रहा था और रचे में तब्दीर हो जाएगा तो चुनवलब ब hadnka कौट या अभर बास्तब में बेदर पढ़ना मिलाने है या बास्तम में मजबूत उलोक्तन के लिए मजबूत बिपर्च की एक कलपना करको उसको साकार करना है तो उसके लिए सबसे पहले बिचार बना ले होगे ब्युस्था मिलानी होगी और राय करनी होगे जिंडा एक करना होगा क्योंकि सत्ता परवरतन इतना आसान अब नहीं ह कि 24 चुनाओं में जहां पर बिजेपी अपने आपको हैट्रिक करने के लिए तरलगाता तयार कर रही है तो विपर्च को भी यहां पर उसी ब्यूस्था से उसी रणनीति के साथ उसी मेनर के साथ चुनाओं में उतनना होगा अन्य था जो ब्यूस्था है वो चलती रहेंग आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस